मुल्ड बिस्मिल्ला एरो माराओं, आसलाम अलेकुम दोस्तों ये पाकसान मिलिटरे स्टेबected के अवाले से पारट फिफ वीडियो है ये पाकसान मिलिटरे स्टेब apron सीरीज के उपर मैंने पांच वी वीडियो रिकार्ड कर वा 됐 इससे पहले भी मैं चार वीडियो रिकार्ड कर आ चुका हूँ और उसमें मैंने बहुत सारी चीजों के उपर बात किये कि पाकिसान विल्टरी कैसे काम करती है क्या उसका फंक्षन है वो क्यों इतनी स्टरबन है क्यों इतनी रिजिस्टन है क्यों वो पॉलिटिकल फोर्स को स्टरेंफन होने नहीं दे सकती और वगेरा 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 ठीक है सबसे पहले तो आप सबको जशने अज़ादी मुबारक हो 14 आगस्ट है आज ये 14 आगस्ट के दिन के हवाले से भी बात करेंगे और ये भी डिसकस करेंगे कि 14 आगस्ट जैसा दिन हासल करने में कितने फोजी उने कुर्बानी दी और कितने जनरलों ने अपनी जान का नजरा ना पेश किया इस पाकिसान को हासल करने के लिए ये बल्कुल हम डिसकस करेंगे कि कितने फोजी मरे थे पाकिसान हासल करने के लिए बरहाल जो main topic आज में discuss करने वाला हूँ कि different revolutions जो दुन्या में आए हैं और उससे compare करूँगा कि Pakistan की military establishment को और फिर America की military establishment को, Iranian military establishment को और French revolution को ये सारे चीजे में इस तर्तीब से इस लिए discuss करने जा रहा हूँ क्योंकि इससे हमें ये समझ में आ जाएगा कि Pakistan की military establishment का thinking model क्या है और दुन्या की other military establishment का thinking model क्या है और इन में से क्या conclusions हम ड्रा कर सकते हैं जो कि हमें मदद करेंगे हमारी future planning के हवाले से कि इस तरह की military establishment को किसे control किये जा सकता है सबसे पहले आते हैं कि जो पाकिसान की military establishment है इसकी thinking इस वक्त वेसी ही है जैसे आपकी Egyptian military की है या Libya की है ये बिलकुल उसी thinking pattern के उपर चल रही है क्योंकि इस वक्त अंडर General Baja पाकिसान military establishment पाकिसान को मुकमल तोर पर Egypt बना रही है Egypt में कोई भी decent voice नहीं हो सकती अमेरिका की influence एक military dictator बेढ़ता है Egypt के उपर और वो उसके अच्छे बुरे के सावाम फेसले करता है फिर हमें पता है अन्वर सादात जमाल ये सारे के जमाल नासर ये सारे के सारे किस तरह के फेसले करते है और इस वक्त जो अभी मुर्शी को जो मेडिया कंट्रोल होता है कि General Sisi के खिलाफ कोई बात नहीं होगी General Sisi को बड़ा बना कर पेश किया जाएगा General Sisi बड़ा ठीक बंदा है General Sisi ये कर रहा है वो कर रहा है और इसी तरह से मुर्शी के खिलाफ बात होगी मुर्शी गदार है टेटर है अक्वानन मुसलमीन का मजले कि Communist China भी था रूस भी था लेकिन फिर भी इन दोनों की आपस में नहीं बनती इसी तरह से सदर मुर्शी की और इनाजियों की भी बात में नहीं बननी थी किसी भी पॉलिसी के ऊपर तो ये इसी तरह का Egyptian model पाकिसान में apply किया गया है अब जनरल सिसी की जगा पर हमारे पास जनरल बाजवा बेच दिया गया है और जनरल बाजवा कह रहा है कि बस जो कुछ भी कह रहा हूं में सही हूं मीडिया की censorship है पाकिसान पूरी तरह से Egypt बना दो एक fascist regime बठा दो और fascist state बना दो लेकिन अब हमें सोचना यह चाहिए कि fascist regime या fascist होने से फाइदा है या नुकसान है अगर अमरीका का साथ देने से मुमालिक की तरकी हो जाती तो जो Egypt है इसकी तो बहुत ज़्यदा तरकी होनी थी Egypt आज भी पीछे है Egypt की तरकी क्यों नहीं हुई Egypt आज भी पेसे मा थे फिर क्यों नहीं तरकी कर से यह एक मतलब बनाई गई है कि अंड़ी तो तरकी करोगे अंड़ीख कर अबिका के खड़ाइव ना चीन फिर भी तरकी कर रहा है जा रहा है इंडिया तो अमरीका कależy कर भी गama कर एंट खर उकर आप ना चाहरबाद चला रहा रहा है Γरम रिय जो टॉप इलीट होती है उसके साथ वफादार हो इलीट में कौन-कौन आ जाता है आपकी जुडिशरी आपकी आर्मी आपके पॉलिटिकल हेड्स आपके बिसनेश में और आपके मीडिया वाले ट्राइकून यह सारे के सारे मिल कर आपकी एलीट बनती है और अगर यह इलीट मुल्क के साथ वफादार है तो मुल्क तरकी करेगा, फिर अवाम भी मेनत करेगी क्योंकि elite मेनत कर रही होती है, लेकिन जब elite वफादार नहीं होती है, elite corrupt होती है जैसे आपके जनरल चोर है, आपके judges चोर है, आपके मीडिया वाले चोर है आपके businessmen तो वेसे ही चोर है, फिर politicians क्या कसूर है, सिर्फ politicians नहीं सारा मुल्क चलाना होता है, बाकी सारे ऐसे ही बेठे होते हैं, तो फिर यही होता है जो पाकसान के साथ हो रहा है, अब 70 साल हो गए पाकसान की economy, 300 billion dollar मुश्किल पोजी है, यह है हमारी economy, हम 2 trillion dollar की economy बनने का potential लगते हैं, लेकिन कोई भी फरक नहीं पड़ा, क्या हुआ है हमारी economy को, अब कहते हैं कि स्यासतदानों ने खराब किया, भाई, 70 साल से मुल्क पोज चला रही है, 35 साल डारेक्ली चला या, 35 साल इंडारेक्ली चला या, इस वक्त भी देखे, एक civilian government है, लेकिन किसको नहीं क्या है कि क्यों अमेरिका में मार्शला नहीं लगती, क्यों अमेरिका में प्रेजिडेंट इतना powerful माना जाता है, इसका सबसे बड़ी वज़ा ये है कि अमेरिका एक फोज पर depend ही नहीं करता, पेंटागोन एक अलग institution है, उनके पास और भी बहुत सारी secret services है, FBI है, टे डिपा accountability है, चेक होता है, उनके कितने सारे generals को Senate के सामने बेट कर briefing देनी पड़ी है, हम सब ने देखा है कि अफगान एसान के बाद उनके generals की कैसे senators ने class लगा दी, कि तुम लोग क्या कर रहे थे, तुम लोग ये कर रहे थे, वो कर रहे थे, कितनी अची खासी class लगाई है उनके generals क senators ने, so accountability है वहाँ पर, यहाँ पर कौन सी accountability है, जब भी force से पूछो के तुम्हारी accountability करनी है, नहीं हमारे अंदर internal system है, कौन सा internal system, कैसा internal system, तुम ये जवाब दें उना पड़ेगा Parliament के सामने, internal system है, हम खुद अपनी accountability करेंगे, कौन सी self accountability, कहाँ पर ये इनिजाम चलता है कि self accountability है, हमें self accountability पे रहने हैं तो हमसे कोई ना पूछे, Parliament हमारे ऊपर कोई भी कानून पास ना करें, Parliament हमसे कुछ भी ना पूछे, ये सारा ड्रामा, सारा का सारा ड्रामा, सारे जेनलों का दमाग खराब ही इसी बात से हुआ है, कि इनके accountability नहीं है, Parliament के सामने ये आते ही नहीं है, वरना अगर Parliament के सामने आए, तो इनके सारे कच्छे चिठे खोल जाए, कि कौन जेनल कितना करप्त है, ये क्या काले मूँ करके बेठे हुए है, और इन जेनल की position क्या है, सब कुछ छुपा के बेठे हुए है, अपना, मीडिया के सामने भी नहीं बता दे, वरना पाकिसानिय एक और सबसे अची चीज है, कि वो एक कोट है फेमस अमेरिका का, ट्री आफ लिबर्टी मस्ट भी रिफ्रेश फ्राम टू टू टाइम विद बलड़ पेट्रेट्स इंटारेंट, ये बड़ा जबदस कोट है, इसके मुताबिक जो आजादी है, आजादी उसको बार बार मतलब जालमों के खून से भी आजादी को रिफ्रेश करना पड़ता है, और पेट्रेट्स जो बादर हुबलवतन लोग होते हैं, उनके खून से भी, इसी तरह से ये नहीं हो सकता कि सिर्फ पेट्रेट्स कुर्बानी देते फिरें, मुल्क के अंदर जालमों को भी खात्मा करना पड़ता है, उनके खून से भी अपनी आजादी की हिफाज़त की जाती है, पाकिसान में ये मसला हुआ है कि यहाँ पर सतर साल से सिर्फ पेट्रेट्स कुर्बानी देते आ रहे हैं, जालम खापी कर भागते हुए बार जा रहे हैं, बस तो बार बार इंस्टिशन को और हाल करने की जरूरत पड़ती है, हर 10 साल बाद, 20 साल बाद, 15 साल बाद, पारलिमेंट जब अकाउंटबिल रखती है इंस्टिशन को, तो उनकी और हालिंग करती है, उनके अंदर चेंजिज लाती है, उससे वो इंस्टिशन अपडेट होते हैं, अपग्रेड होते हैं, और फिर ज्यादा एफेक्टिबली काम कर सकते हैं, पाकिसान के साथ मसला यह हुआ कि पाकिसान की पारलिमेंट ने किसी भी इंस्टिशन को अकाउंटबिल रखाई नहीं है, हाडली पुलिस या थोड़ी बहुत बेरोक्रेसी होगी, जुडिशिरी और आर्मी अकाउंटब पुलिटी का सिस्टम ही नहीं रहा, आर्मी के उपर कभी भी पालेमेटरी सुपर्विजन रही ही नहीं है, सुपर्विजन ना रहने की वज़ा से यह हुआ है, कि उनके अंदर की खामियां उनके सामने आई नहीं, जिसकी वज़ा से वो बिलकुल 1940 वाले, वर्ड़ वर्ड यह सबसे बड़ी मतलब ताकत दर है, इरानियन आर्मी अलगे, इरानियन रेवलुशनेरी गार्ड अलगे, वो धाई लाके करीब है, इरानियन रेवलुशनेरी गार्ड और इरानियन आर्मी तक्रीबन 4-5 लाके करीब है, मगर IRGC सबसे ज़्यादा ताकत दर मनी जाती है, क्योंकि उसके पास अपनी एरफोर्स है उसके पास अपने बिजनसेस है और IRGC और पाकसान आर्मी बिल्कुल से में मैनमार वाली आर्मी और पाकसान आर्मी बिल्कुल से में Egyptian आर्मी और पाकसान आर्मी बिल्कुल से में कि ये उल्टे सिदे फैसले करते, ये मार्शला लगा देते, ये किसी लोगों को उठा देते, IRGC ने भी क्या किया है, अब उसकी accountability नहीं है, 1980s में revolution आया, तो लोगों ने का IRGC आके हमें संबाल लेगी, वो कर लेगी, ये कर लेगी, IRGC ने क्या उखाड़ा, कुछ भी नहीं उखाड़ पाई है, अभी तक IRGC, बलके उल्टा, जैसे पाकसानी फोज कबजा करके, पेसे लेती रहती है, जमीनों के उपर, IRGC भी वही करें, मेनवार की फोज भी वही करें, Egyptian army भी वही करें, unaccountable army मुल्की दुश्मन होती है, मुल्की मुहाफिज नहीं होती, unaccountable army, unprofessional army होती है, political army होती है, वो मुल्की दुश्मन होती है, मुल्की मुहाफिज नहीं होती, जिस तरह से हमें जूट पढ़ाया जाता है, कि फोज मुहाफिज है, फोज मुहाफिज है, जब आपकी army accountable होगी, आपके institution के सामने जवाब दे होगी, अगर इतनी मुहाफिज है, इतनी खेर खुआ है, इतनी खुले दिलवाली है, तो क्यों नहीं जवाब देती, क्यों नहीं जवाब देती, खुलकर, बलके यहाँ पर उपर से, नीचे से, बाए से दबाती है, लोगों को उठाती है, अगर accountable है, अगर इतनी innocent है, तो खुलकर जवाब दे, खुलकर जवाब नहीं देती, क्योंकि unaccountable है, corrupt है, मसले हैं, इसी वज़ा से, चलो, फिर कभी और वीडियो में इसके हवाले से बात करेंगे, थैंक्यू वेरी मच्ट,